दोस्तों, bharat में क्रिप्टो करेंसी के रेगुलेशन को लेकर के एक टर्फ वॉर चल रहा है sebi और rbi के बीच में। दोनों रेगुलेटर्स के बिल्कुल अलग-अलग बोल हैं जब बात होगी क्रिप्टो करेंसी की। rbi का कहना बड़ा साफ है, shaktikanta das जी ने खुद कहा है कि क्रिप्टो करेंसी में पैसा लगाना गैम्बलिंग के समान है, इससे बिल्कुल दूर रहें, ये हमारी अर्थव्यवस्था के लिए बड़ा खतरनाक हो सकता है। वहीं sebi ने आज का ही अगर आप news देखें तो ये news सामने आ रहा है जिसमें sebi कह रही है कि देखिए अब इसका समय आ गया है, अब क्रिप्टो करेंसी को आप आउटराइट बैन ना करें, इसको रेगुलेट करना होगा। अब दोस्तों यहाँ पे दोनों में कौन सही है, आइए आज के वीडियो में इसी पर चर्चा करते हैं। पर इससे पहले आगे बढ़े आप लोगों से निवेदन है, bharat samvad 11 हमारा सोशल मीडिया हैंडल है, हमें फॉलो करें आप Instagram पे, Facebook पे, Twitter पे और व्हाट्सएप पे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, bharat samvad को अवश्य ही सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। दोस्तों अब तक bharat अगर आप देखें तो किस प्रकार का टिल्ट रखा है with respect to crypto currency. बात 2018 की है, india ने साफ-साफ कह दिया था कि भाई क्रिप्टो करेंसी को bharat से हमें दूर रखना है। उसके पहले क्या हुआ था अगर आप देखें तो एक क्रिप्टो करेंसी को लेकर बूम चल रहा था bharat में, तेजी से क्रिप्टो करेंसी आम जनमानस में भी उसका प्रचलन बढ़ रहा था, जिसमें अगर आप देखें तो लोग क्रिप्टो करेंसी खरीद भी रहे थे इस उम्मीद में कि रातों रात अमीर हो जाएंगे, 21 दिन में पैसा डबल हो जाएगा। लेकिन 2018 की बात है जब सेंट्रल बैंक यानी rbi ने साफ-साफ कह दिया कि जितने भी लेंडर्स हैं, फाइनेंशियल इंटरमीडियरीज हैं, वो क्रिप्टो यूजर्स या क्रिप्टो एक्सचेंज के साथ डील नहीं करेंगे। वहीं पे अगर आप देखें तो ये rbi का रुख था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में इस फैसले को चैलेंज किया जाता है और सुप्रीम कोर्ट पलट देता है। 2021 की बात है, एक बिल आया था सरकार के द्वारा। वो बिल के अनुसार क्रिप्टो करेंसीज जो प्राइवेट है, यानी जो गैर सरकारी क्रिप्टो करेंसीज हैं, प्राइवेट क्रिप्टो करेंसीज हैं, उन सबको बैन कर दिया जाएगा। वो बात अलग है ये बिल पास नहीं हुआ, लेकिन ये सरकार का रुख क्लियरली बता रहा है। लेकिन पिछले साल की बात है, जी ट्वेंटी bharat में होता है और उसमें india कहता है कि क्रिप्टो करेंसीज को रेगुलेट करने के लिए ग्लोबल फ्रेमवर्क बनाना होगा, नेशनल फ्रेमवर्क से बात नहीं बनेगी, दुनिया को एक साथ बैठ के एक यूनिफॉर्म फ्रेमवर्क पर काम करना होगा, क्योंकि क्रिप्टो करेंसीज किसी एक देश में नहीं ग्लोबली है। इंटरनेट के द्वारा कहीं से भी कोई बाउंड्री के द्वारा वो स्पेसिफाइड नहीं है, किसी सेंट्रल बैंक के द्वारा वो कंट्रोल्ड नहीं है, तो एक ग्लोबल फ्रेमवर्क की आवश्यकता है। दोस्तों अब sebi ने क्या कहा है, sebi ने अगर आप देखिए जैसा news है उसमें कहा है कि देखिए जो क्रिप्टो ट्रेड हो रहा है उसको एक सिंगल रेगुलेटर नहीं, कुछ रेगुलेटर्स को मिलके ओवरसी करना होगा। आउटराइट बैन अब जरूरत नहीं है, लेकिन हाँ रेगुलेट कीजिए और सिंगल नहीं मल्टीपल रेगुलेटर्स मिलके इसको ओवरसी कीजिए। यहाँ पे दोस्तों जो क्रिप्टो वॉचर्स हैं वो बड़े प्रसन्न हैं, वो कह रहे हैं कि ये तो बड़ा इंकरेजिंग व्यू है, क्योंकि अब तक क्रिप्टो करेंसी को उठा के लोगों ने कचरे के डब्बे में ही डाल दिया था कि ये तो गैम्बलिंग है, ये तो ऐसी बात है, इसको तो दूर रहिए। लेकिन अब sebi पॉजिटिव होती हुई दिख रही है। दोस्तों अब अगर आप देखें तो sebi को ये आइडिया कहां से आया है? कहीं ना कहीं लग रहा है जो यूएस का क्रिप्टो करेंसी रेगुलेशन है कुछ उसी से sebi भी इंस्पायर्ड है। यूएस में अगर आप देखें तो सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन जो यूएस का है, बेसिकली स्टॉक मार्केट जो रेगुलेट करता है, जो india में sebi करता है, तो यूएस में क्रिप्टो करेंसी रेगुलेशन का काम एसईसी करता है along with commodity futures trading commission जो कमोडिटी ट्रेड को रेगुलेटर है। तो दो रेगुलेटर मिलके करते हैं। तो वही sebi भी कहना चाह रहा है कि यूएस वाला मॉडल bharat में लाइए। लेकिन दोस्तों rbi यहाँ पे बड़ा एप्रीहेंसिव रहा है। RBI गवर्नर shaktikanta das जी ने खुद कहा है कि क्रिप्टो करेंसी खतरनाक है, इस पे पैसा लगाना गैम्बलिंग है, इस पे ब्लैंकेट बैन होना चाहिए। दोस्तों अगर आप देखें तो क्रिप्टो करेंसी की जो कीमत है, rbi बार बार कहती है ये इंटायरली स्पेक्यूलेशन पर निर्भर करती है। सब कोई पैसा लगाते हैं इस उम्मीद में कि एक दिन हम अमीर हो जाएंगे क्योंकि इसका दाम बढ़ जाएगा, और इस प्रकार से सब कोई पैसा लगाते जा रहे हैं इसी उम्मीद में, लेकिन अंडरलाइंग एसेट की कोई खास कीमत वैसी है नहीं, और इस वजह से एक साथ पूरा मार्केट कोलैप्स हो सकता है। किसी भी देश की monetary fiscal stability crypto currencies के द्वारा चैलेंज हो सकती है। दोस्तों rbi का यह भी कहना है कि ये फिएट करेंसी नहीं है, क्योंकि ये किसी सेंट्रल बैंक या गवर्नमेंट के द्वारा भी इशूड नहीं है। सबसे बड़ी समस्या क्या है? क्रिप्टोज आर एनोनिमस, तो इस वजह से मनी लॉन्ड्रिंग, टेरर फाइनेंसिंग में भी इनका इस्तेमाल होता है। अभी की ही बात ले लीजिए, एक पॉलिटिकल पार्टी है, काफी news में चल रहा है कि वो यूएस लंदन के द्वारा अपने क्रिप्टो करेंसी को सेटल करने जा रहे हैं। बाकी मैं नाम नहीं लूंगा क्योंकि आपको मालूम है फिर क्या होता है। तो दोस्तों यहाँ पे लेकिन कुछ एडवांटेजेस भी हैं जो sebi देख रही है। rbi ने तो आउटराइट बैन किया है, लेकिन अगर आप देखें तो क्रिप्टो करेंसी अगर बढ़ावा मिलेगा तो उसके साथ जो अंडरलाइंग टेक्नोलॉजी है ब्लॉकचेन की, वो कहीं ना कहीं हमारे finance को इंटरनेट इकोनॉमी के अनुसार चलवा सकती है, टोटली रिवोल्यूशनाइज कर सकती है। दूसरा अगर आप देखें तो ये कंज्यूमर्स को भी प्रोटेक्ट करेगा। 2022 में क्या हुआ था, जब अनरेगुलेटेड क्रिप्टो मार्केट था तो वहां पे सो कॉल्ड स्टेबल टोकन्स हुआ करते थे, टेरा लूना, कि इनकी कीमत स्टेबल रहेगी, लेकिन वो भी गिर गई थी, वो भी स्टेबल नहीं होती है। एफटीएक्स जो क्रिप्टो एक्सचेंज था वो कोलैप्स कर जाता है, दो ट्रिलियन डॉलर के एसेट्स कुछ दिनों में वाइप आउट हो जाते हैं।
इस तरीके का अगर आप देखें तो फियास्को नहीं हो पाएगा अगर ये रेगुलेटेड होगा। इसके बाद अगर आप देखें तो फंड्स की सेफ्टी सिक्योरिटी होगी, क्योंकि वो सेंट्रल बैंक के द्वारा रेगुलेटेड होगी, तो हैकिंग, थेफ्ट जो कॉमन होता है इन क्रिप्टो एक्सचेंजेस में वो नहीं होगा। इसके सिवा फ्रॉड और स्कैम भी जो कॉमन है वो नहीं हो पाएगा, क्योंकि सेंट्रल जो भी रेगुलेटर है वो इन पर नजर बना के रखेगा। माइनॉरिटी इन्वेस्टर्स को प्रोटेक्ट कर पाएंगे, क्योंकि आप अगर देखें तो मार्केट मैनिपुलेशन बड़ा कॉमन होता है क्रिप्टोज में। हर दिन एक नया क्रिप्टो आता है, है ना। इनिशियल कॉइन ऑफरिंग, जैसे आईपीओ होता है, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग स्टॉक का होता है, वैसे ही इनिशियल कॉइन ऑफरिंग भी आता रहता है। अब तीन लोग चार लोग मिलके अपने कमरे में एक क्रिप्टो कॉइन बनाते हैं और उसको ऑफर करवा देते हैं, और सबको इस उम्मीद में कि एक दिन ये हमें अमीर बनाएगा, पैसा लगा देते हैं। बड़ी बड़ी बातें लिखते हैं कि ये इस प्रकार से डिजिटल एक्सचेंजेस को रिवोल्यूशनाइज कर देगा, कल को इस प्रकार का हमारा ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पर ये बेस्ड है कि कल को जितना भी मशीन टू मशीन कम्युनिकेशन होगा उसमें इसी का इस्तेमाल होगा, तो ये बड़ा रिवोल्यूशनरी होने वाला है। और इस प्रकार की कहानी लिखते हैं और तुरंत का तुरंत इसको ऑफर करवाते हैं, लोग पैसे लगाते हैं और पैसा उठा के वो चलते हो जाते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार का जो माइनॉरिटी इन्वेस्टर्स के साथ स्कैम होता है वो भी नहीं हो पाएगा। और लॉन्ग रन में अगर आप देखें तो क्रिप्टो करेंसीज फॉर्मल इकोनॉमी में इंटीग्रेट हो पाएंगी। और इस वक्त अगर आप देखें तो ये करेंसी नहीं है, ये बस और बस investment का एक टूल है कि इसमें लगाओ पैसे, उम्मीद करो बढ़ेगा। लेकिन कल को जब ये फॉर्मल इकोनॉमी में इंटीग्रेट होगी तब ये investment टूल से करेंसी का रुख ले पाएगी। खैर दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखें तो rbi और sebi दोनों बिल्कुल अलग अलग डायरेक्शन में खड़े हैं। आपको क्या लगता है, मैंने दोनों का एडवांटेजेस और चैलेंजेस बता दिया है, आपको क्या लगता है दोनों में कौन सही है, rbi या sebi? कमेंट में बताएं और क्यों ऐसा लगता है वो भी जरूर कमेंट में बताइएगा। बाकी आप हमें Instagram में फॉलो कर सकते हैं दोस्तों, और साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और एक वीडियो आ रहा होगा उसको भी अवश्य देखिएगा। bharat samvad को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं।